Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं लेके आई हूँ गोविंदा और RANI MUKHERJEE की लव स्टोरी। इस कहानी का शुरू होना भी नॉर्मल नहीं था और ना ही इसका एंड नॉर्मल हुआ। इस कहानी में बहुत से लोगों का दिल टूटा और उन्हें गहरी ठेस पहुंची, क्योंकि ये एक नॉर्मल लव स्टोरी नहीं थी। ये कहानी है एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की। जी हाँ, जब गोविंदा और रानी एक दूसरे के प्यार में पागल हुए तो गोविंदा पहले से ही शादीशुदा थे। रानी और गोविंदा उन दोनों ने ही अपने करियर के, वे दोनों लोग ही अपने करियर के पीक पे थे उस टाइम पे और दोनों ही सेटल हो चुके थे। रानी गोविंदा की लाइफ में आई तो उनकी शादी हो रखी थी और उनके दो बच्चे भी थे। कह सकते हैं एक हंसती बसती फैमिली थी। इनकी लव स्टोरी हद कर दी आपने के सेट से शुरू हुई और फिल्म भी काफ़ी सुपर डुपर हिट रही। रानी को पता था कि गोविंदा मैरिड है, लेकिन गोविंदा का नेचर ही ऐसा था कि रानी को उनसे प्यार हो गया। वो बहुत ही ज़्यादा हंसमुख थे, मतलब आज भी है। गोविंदा ने रानी के करियर को ग्रो करने में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प की। वो डायरेक्टर से उन्हें अपनी फिल्में लेने के लिए बोलते थे। दोनों एक साथ काफ़ी ज़्यादा टाइम स्पेंड करते थे। मोस्टली टाइम गोविंदा रानी के फ्लैट पे ही मिलते थे। बता दें, ये रिश्ता रानी के माता-पिता को भी बिल्कुल पसंद नहीं था, लेकिन रानी अपने रिश्ते में काफ़ी आगे बढ़ चुकी थी और पीछे मुड़ने का कोई रास्ता उनके पास नहीं था। हर तरफ रानी और गोविंदा का जिक्र था। ये चीज़ें गोविंदा की पत्नी सुनिता से बर्दाश्त नहीं हुई और वो गोविंदा को छोड़कर चली गई। रानी गोविंदा पर शादी का दबाव बनाने लगी। रानी चाहती थी कि वो जितना जल्दी हो उतना जल्दी गोविंदा से शादी कर ले, लेकिन गोविंदा शादी करने के लिए मानसिक रूप से तैयार नहीं थे। आखिर में वो सुनिता के घर गए, उनसे माफ़ी मांगी और मनाकर अपने घर वापस ले आए। गोविंदा के इस कदम ने रानी को बिल्कुल बिखेर कर रख दिया। गोविंदा ने रानी से सारे रिश्ते ख़त्म कर लिए। उन्होंने उसके फ़ोन उठाना बंद कर दिए, मैसेज के रिप्लाई करना बंद कर दिया और उनसे बिल्कुल अपना रिश्ता जो है वो ख़त्म कर लिया। और आखिर में रानी के हाथ बदनामी के सिवा कुछ भी नहीं लगा। मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा।